हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आपका फिर से हमारे चैनल jeeneus minds पर। और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class 10 that is standard 10th के लिए जो ALGEBRA का पेपर होने वाला है अभी थर्टीन्थ मार्च को, उसके लिए क्या DO'S and क्या DON'T है। मतलब ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो आपको नहीं करनी है और ऐसी कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपको करनी है ताकि आप एक अच्छा स्कोर ला सके maths के पेपर में। maths का जो पेपर होता है नॉर्मली वो सारे पेपर से अलग होता है, तो इसके लिए ये वीडियो लेकर आया हूँ जिसके अंदर हम DO'S and DON'TS की बात करेंगे। तो जब भी हम पेपर को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम DO'S की बात कर लेते हैं। देख भाई, सबसे पहले आपको क्या करना है, पूरे क्वेश्चंस को चेकआउट करना है प्रॉपरली, चेक क्वेश्चंस प्रॉपरली। उसके बाद कैंसलेशन आपको नहीं करना है। अगर आप किसी भी बोलते हैं ना कैलकुलेशन कर रहे हो, कैंसलेशन नहीं करना है, नो नो कैंसलेशन आपको नहीं करना है। फिर इसके बाद अगर आप कैलकुलेशन की बात करते हो तो कैलकुलेशन आपको किधर करना है भाई, तो रफ पेज में करना है, वो अभी मैं दिखाऊंगा, रफ स्पेस में करना है। और हर एक क्वेश्चन में आपको क्या क्या लिखना है, देखो आपको फाइनल आंसर ज़रूर से ज़रूर लिखना है। कोई भी क्वेश्चन रहे तो फाइनल आंसर आपका होना चाहिए। उसके साथ नीटनेस आपको मेंटेन करना है। हैंडराइटिंग की बात नहीं कर रहा हूँ भाई, नीटनेस मतलब कैसे भी कुछ भी नहीं लिखना है, प्रॉपरली जो भी चीज़ें हैं वो प्रॉपर नंबर। अगर मैं सपोज थ्री बोल रहा हूँ तो वो थ्री थ्री के जैसा दिखना चाहिए। अगर मैं फोर बोल रहा हूँ तो फोर फोर के जैसा दिखना चाहिए। ऐसा नहीं कि कुछ भी ऐसे लिख दिया तो फोर हो जाएगा, ऐसा नहीं चलेगा। फिर डो डोंट की बात करें अगर हम, तो पूरा पूरा पेपर आप पहले मत पढ़िए, पूरा पेपर नहीं पढ़ना है, पूरा पेपर नहीं पढ़ना है। जैसे आपको क्वेश्चन पेपर मिलता है आपको डायरेक्टली आंसर से स्टार्ट कर देना है। एमसीक्यू सपोज अगर आपको एमसीक्यू स्टार्टिंग में नहीं आ रहे, एमसीक्यूज अगर आपको नहीं आ रहे तो इसके लिए आपको क्या करना है पता है, सपोज आपको फर्स्ट एमसीक्यू लिखना है तो ऐसे वन डाल के जगह छोड़ दीजिए। लास्ट के पाँच दस मिनट में इफ अगर आपको नहीं आ रहा तो बाजू वाले से पूछ के आप यहाँ पर ऑप्शन लिखिए पहले, उसके बाद फिर उसके आंसर लिखिए और थोड़ा सा स्पेसिंग दीजिए ताकि वो सामने वाले को समझ में आए कि भाई इसने क्या लिखा। तो ये हो गया एमसीक्यू का झोल, ये इसको झोल बोलते हैं, ये बहुत स्मार्ट लोग। नहीं तो फिर क्या होता है, शुरुआत में आपने आंसर कुछ भी लिख दिया है ए और लास्ट में आपको पता चलता है शिट इसका आंसर नहीं है। तो आप क्या करेंगे, इसको आप ऐसे कट करेंगे और वापस यहाँ पर बाजू में लिखेंगे। इसके लिए कोई मार्क्स नहीं रहता है, इसको बोलते हैं कॉपी केस। तो ये ज़रा ध्यान देने का। इसके बाद अगर मैं DO'S की बात करूं तो इसमें आपको लिखना है क्वेश्चन नंबर, आपको प्रॉपरली लिखना है, क्वेश्चन नंबर आपको प्रॉपरली लिखना है। और, और एक चीज़ आपको करनी है, every question, every question on new page, every question on new page, मतलब नए पेज पे आपको क्वेश्चंस लिखना है। हर क्वेश्चन आपका नए पेज पे होना चाहिए, जगह नहीं छोड़नी है किसी भी क्वेश्चन के बीच में, आपको जगह नहीं छोड़ना है जब तक वो क्वेश्चन आपका पूरा का पूरा कंप्लीट ना हो जाए। तो ये कुछ ऐसे DO'S and DON'TS हैं जो आपको एग्जाम के टाइम पे नहीं करना है। और प्लस आपको बोलते हैं ना, अगर आप डायग्राम बना रहे हो, कंस्ट्रक्शन का क्वेश्चन करते हो या फिर ग्राफिकल इक्वेशन का क्वेश्चन करते हो, ग्राफ कर रहे हो, तो ग्राफ में आपके साथ क्या क्या होना चाहिए, ध्यान से सुनो। स्केल होना चाहिए, मतलब ऐसे ग्राफ जब आप बनाते हो तो यहाँ पर आपको स्केल लिखना है, फिर आपको यहाँ पर नीचे के क्या वैल्यूज़ है वो लिखने हैं, यहाँ के वैल्यूज़ लिखने हैं। फिर सपोज आपने ये ग्राफ ऐसे ड्रॉ कर लिया तो इसको प्रॉपर नेमिंग देना है, यहाँ पर एक्स एक्स वाई एक्सिस लिखना है, यहाँ पर एक्स एक्सिस, यहाँ पर सेंटर ओरिजिन। ये हो गया ग्राफ का पार्ट। और अगर आप मीन मीडियन मोड के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, मीन मीडियन मोड के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो वहाँ पर ये टैबुलर फॉर्म होना ज़रूरी है। ये टेबल आपको बनाना ही बनाना है, ऐसा नहीं कि हाँ घाई घाई में आपने नहीं बनाया तो चल जाएगा, नहीं, वो टैबुलर फॉर्म आपका होना ज़रूरी है, वरना इसके ऊपर हाफ या 1 मार्क्स आप अपने गंवा सकते हैं। और last but not the least, सबसे मेन चीज़ होना चाहिए आपका कैलकुलेशन। देख भाई, जब तू कैलकुलेशन करने बैठ रहा है ना तो ज़रा दिमाग ठंडा रख के कैलकुलेशन कर। इफ़ अगर आपको एग्जाम में ऐसा लग रहा है कि नहीं बस ये ये जो कैलकुलेशन है बहुत डिफिकल्ट या फिर टफ जा रहा है, तो उसमें आपको क्या करना है, पहले आप, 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 आप हमेशा अपने साथ क्या रखते हैं, वाटर बॉटल रखते हैं, तो पहले आप थोड़ा सा पानी पीजिए। थोड़ा सा पानी पीने के बाद आप क्या करिए, फिर आप वही कैलकुलेशन को सॉल्व करना चालू किए, तो आपका माइंड क्या हो जाएगा भाई, रिलैक्स हो जाएगा। और जब माइंड रिलैक्स हो जाएगा तो आप कैलकुलेशन पे प्रॉपरली फोकस कर सकते हैं, वरना आप कितनी बार भी करें तो आपका आंसर गलत ही आएगा। तो चलिए ये हो गया हमारे कुछ डोज एंड डोंट। अब देख लेते हैं हम लोग क्वेश्चन जो आपका आंसर शीट मिलता है, आंसर शीट पे कौन सी ऐसी चीज़ें जो आपको करनी है और कौन सी ऐसी चीज़ें जो आपको नहीं करनी है। देखिए ये आपका आंसर शीट रहता है। आंसर शीट की जब भी आप बात करोगे तो यहाँ पर ये कॉर्नर में क्वेश्चन नंबर आपको पहले से दिया, आपको सिर्फ यहाँ पर लिखना है 2 या फिर 1, आपको ऐसे नहीं, नहीं लिखना है क्वेश्चन नंबर 2 क्वेश्चन नंबर 1, ये नहीं, क्योंकि ये आपको यहाँ से यहाँ पर पहले से ही दिया हुआ है। तो आपको सिर्फ यहाँ पर क्या पुटअप करना है, तो भाई क्वेश्चन नंबर 1 कर रहे हो तो क्वेश्चन नंबर 1 या फिर क्वेश्चन नंबर 2। इसके बाद ये दो लाइन से आपको स्टार्ट नहीं करना है, यहाँ से स्टार्ट करना है। अब सपोज क्वेश्चन नंबर 2 का आप ए कर रहे हो, क्वेश्चन नंबर 2 का आपको क्या लिखना है, ए लिखना है। और इसके बाद यहाँ पर आपको एक मार्जिन ड्रॉ कर देनी है। ये मार्जिन आपको ऐसे यहाँ पर पेपर में ड्रॉ करके रखनी है। तो जो भी आपका ये मार्जिन इसके लिए रहता है ताकि ये चीज़ें टॉन ना हो। सपोज आपने यहाँ पर क्वेश्चन 1 चालू किया क्वाड्रेटिक का, या फिर आपने बोलते हैं ना मेंसुरेशन का फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर 1 लिखना और इसके लिए भी यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करनी है। 1 लिखा, फिर आपने मेंसुरेशन का क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है, कौन सा, कर्व्ड सरफेस एरिया। और इसमें मेन चीज़ क्या होनी चाहिए, सब हर एक क्वेश्चन में आपको गिवन लिखना है, टू फाइंड लिखना है, फिर फॉर्मूला लिखना है, उसके बाद ही सोल्यूशन पे जाना है। अगर फॉर्मूला नहीं है तो नहीं लिखोगे चलेगा। और इसके साथ साथ राइट हैंड साइड में कॉर्नर, अगर आप कोई भी कंस्ट्रक्शन का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं या फिर सर्कल का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं या फिर ट्रायंगल का, तो यहाँ पर आपको डायग्राम भी जरूरी है। तो क्या बोला मैंने कि अगर आप सपोज आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया कर्व्ड सरफेस एरिया का, आपने ये यहाँ पर ऐसे ऐसे सॉल्व आउट किया, सॉल्व करने के बाद यहाँ पर आपको फाइनल ऐसे आंसर करके लिखना है, the curved surface area of cylinder is 5780 ऐसा सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपको लिखना है। और फिर आपको इसको पुटअप करना है कि इसमें भाई तो बॉक्स में। ये चीज़ आपको हर एक क्वेश्चंस के लिए सॉल्व आउट करनी है। और सपोज अगर आपका क्वेश्चन यहाँ पर ख़त्म हो जाता है, यहाँ पर क्वेश्चन खत्म हो गया तो क्वेश्चन नंबर 2 यहाँ पर खत्म हो गया। अब क्वेश्चन नंबर 3 आपको यहीं से स्टार्ट नहीं करना है, इसके लिए आपको क्या करना है, every question on new page, इसको ऐसे कट करना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए आपको नेक्स्ट पेज पे जाके यहाँ पर आपको मेंशन करना है क्वेश्चन नंबर थ्री मेंशन करना है। इफ सपोज ऐसा नहीं होता है कि आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू नहीं खत्म होता है, इफ सपोज ऐसा होता है कि क्वेश्चन नंबर टू आपने यहाँ पर लिखा है और ये फर्स्ट क्वेश्चन हो गया और फिर क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड क्वेश्चन आपने यहाँ पर चालू कर दिया। अब ये सेकंड क्वेश्चन नंबर टू जो है, अब सपोज क्वेश्चन नंबर टू आपने यहाँ पर ऐसे लिखना चालू किया, जब आप ऐसे क्वेश्चन नंबर टू को लिख रहे हैं तो सपोज ये क्वेश्चन नंबर टू आपका ये सेकंड पेज पर आकर इधर खत्म हो रहा है। जब सेकंड पेज पर आकर खत्म हो रहा है तो यहाँ पर भी आपको क्वेश्चन नंबर टू ही लिखना है, क्योंकि ये जो आंसर आपने यहाँ पर लिखा हुआ है ये क्वेश्चन नंबर टू है और टू का ए का सेकेंड है, तो ये इतना मेंशनिंग आपको करना है। अगर आप ये सारी चीज़ों पर ध्यान नहीं देंगे तो आपके जो मार्क्स हैं वो जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि सिर्फ सॉल्विंग नहीं रहता है, सिर्फ सॉल्विंग के साथ साथ और भी चीज़ें रहती है जिस पे आपको ध्यान देना रहता है, जिसको आप बोलते हो प्रेजेंटेशन और क्वेश्चंस को प्रॉपरली लिखना। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर तो बता दी। इसके साथ साथ एक और है, देखो हम ये जो नंबर्स यूज़ करते हैं यहाँ पर वन दिया है, कभी कभार आपको पेपर में एक एक क्वेश्चन वन, सपोज क्वेश्चन वन है, इसके अंदर आपको नंबरिंग दिया है वन टू थ्री फोर दिया है। फिर जब हम क्वेश्चन नंबर टू में जाते हैं तो क्वेश्चन नंबर टू में हम हमको आदत क्या है वन टू लिखने का, बट यहाँ पर आपको ऐसा रोमन नंबर दिया रहेगा, तो आपको उस पर भी ध्यान देना है कि रोमन नंबर दिया है कि नहीं। तो क्योंकि अगर रोमन नंबर दिया है तो वो पहले रोमन नंबर चेक करेंगे और अगर क्वेश्चन राइट है तभी वो राइट देंगे, वरना सीधा ऐसा रॉन्ग देंगे और जीरो देंगे, आगे बढ़े। तो ये सारी चीजें जो आपको हमेशा याद रखनी है। क्या क्या मैंने बोला, फाइनल आंसर आपको हर एक क्वेश्चन में लिखना है, every question on the new page. अगर कोई भी क्वेश्चन कंटिन्यू हो रहा है सेकेंड पेज पे तो यहाँ पर आपको ऐसे लिखना है क्वेश्चन नंबर टू, फिर यहाँ पर लिखना है ए, फिर उसका वो क्वेश्चन वापस, तब जाके आप उसको स्टार्ट करोगे। अगर आपने सपोज यहां पर ये कुछ भी नहीं लिखा है, ये कुछ भी नहीं लिखा है और डायरेक्ट आपने ये स्टार्ट कर दिया तो इस पेज को कोई भी मार्क्स नहीं रहता है। इस पेज को जो मार्क्स मिलता है वो क्या रहता है, जीरो, मतलब ये पेज काउंटिंग में आता ही नहीं है। फिर यहाँ पर हाँ, और कैलकुलेशन के लिए आपको हमेशा याद रखना, कैलकुलेशन के लिए पेज का लास्ट पेज यूज करना है, उसको आप चुपचाप लिख दीजिए रफ कैलकुलेशन, तो जो भी कैलकुलेशन रहेगा आपको वहीं पर करना है। इफ सपोज आपको बार बार वहां पर जाने में तकलीफ हो रही है तो have a pencil in your second left hand, और यहीं पर आप क्या करिए, सपोज आपने क्वेश्चन नंबर सेवन या सॉरी क्वेश्चन नंबर टू सपोज आपने यहाँ पर स्टार्ट किया, इसका कुछ कैलकुलेशन आया तो सपोज सेवेंटी एट इंटू ट्वेंटी फोर आपने इधर मल्टीप्लाई किया। बहुत स्टूडेंट का हैबिट रहता है कि वो यहाँ पर मल्टीप्लाई करते हैं, मल्टीप्लाई करने के बाद आपको आंसर यहाँ पर आपको मिल गया, उसके बाद आपने जब यहाँ पर फाइनल आंसर लिख दिया तो ये फाइनल आंसर लिखने के बाद आपको क्या करना है भाई, इसको यहाँ से इरेज भी करना है। बहुत लोग इसको इरेज करना भूल जाते हैं। इफ अगर आप भूल जा रहे हो तो फिर वो आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, क्योंकि वो प्रेजेंटेशन में मैटर करता है बहुत ज़्यादा से ज़्यादा। तो आई होप आपको ये दोनों पार्ट जितना भी मैंने यहाँ पर आपको डूज एंड डोंट जो भी आपको पेपर रिलेटेड चीज़ें बताई वो समझ में आई रहेंगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप ये सारे पैटर्न्स को प्रॉपरली फॉलो आउट करते हैं प्लस आपका सॉल्विंग तगड़ा है तो आपको मैथ्स में 40 आउट ऑफ 40 लाने से कोई नहीं रोक सकता। बस एक और चीज़ चाहिए, दैट इज लक, कि क्वेश्चन कोई भी बाहर के ना आए, प्रॉपरली क्वेश्चन टेक्स्ट बुक क्या है तो आपको 40 आउट ऑफ 40 आराम से मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ ऐसे नए आगे के ज्योमेट्री के कंटिन्यूएशन के साथ, उसके डूज एंड डोंट के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए have a good day and take care.